मैं नू नासिर बशीर केंदे ने गौर्णमेट दियाल सिंग कालेज चे पढ़ाना मैं शियर केंदा कॉलम लिखना ते इन सब जो के मैं शायरे मश्रिक हजरते अलामा एकबाल दाएक एक पैरोकार उना दे रस्ते दे चला दी कोशिक कार रहे हूं ते ऐवी चानना हूं कि साड़ी जड़ी नवी नसले उना तक एकबाल दा सही पैगाम पहुंचे ओ पैगाम जड़ा एकबाल ने अपने जमाने दे नौजवानानों देता सी एकबाल दे असल चे मुखाब ही सारे नौजवान थे पामें ओ उस जमाने दे रौजवान सं innoc कि लेकिन उना दी शाओरी मैं समझना कि आफाकी शाओरी है उना दी शाओरी कल भी रेलिवंट सि ते उना दी शाओरी अजवी रेलिवंट है ओना दी शायरी अज़ भी ओनी मानी खेजे जिननी कल सी ते अज़ दे नौजवान नूँ एक बाल दी शायरी चो जड़ा पेगाम मिलदा है ओ ऐवे के मुधर्रक रवो, फााल रवो, बाअमल रवो, अमल करो ते मैं समझता है के ऐही एक पेगाम साड़े शायर दा आमतरल लोंते गल के एक जानती है के शायर जड़ा हूनदा है, बाअमल नहीं है Physical Amb Yuk इकभाल कि ओने वैसी किया है कि इकभाल ने पाकिस्तान दा खाब विक्षैसी लेकिन ईकभाल साड़ा वाहिद शायर जेने खाब भी देखिया ओखाब दुन्याँ चे भी रहा, ख्याल दुन्याँ चे भी रहा, ते नाल जेने अमल दा पैगामे दिता, ते ओना दे अमल दा पैगाम सी, जेने 1947 चे बाद चे एड़ा सोना एक वकरा मुल्क दिता, ते हून इस मुल्क नू बनाना साड़ा कामे, नौजवाना दा कामे, में नवी नसल अग्यानाना लिए, उद्वा काम में. ते ए नवी नसल उद्वा सुर्पर्फिर होवे गी जद्वाख लामा एकबाल नवके uncinails लामाइक बार था प्रदा, भार पर, प्रनद मेड़ू रॉक्न एक पाल दी शारी चे एक बुसल्सल प्राव में चलन दा पाल रहन दा मुभ्याद्न विश्चनल है जे मैं कालेचे पढ़ाना हुआ ए उस तादा दा भी फर्जे के नवी नसल नू इक बाल दे पैगाम तो रूचनास कराना उना दा पैगाम अगे पहुचाना क्यूंकि जे असी सही तरीके नल सही अंदाज चे इकबाल दा पैगाम उस तबके तक ना पुचास क जेदे वास्तेक बाल ने शायरे किती है ते फिर सारी गल्ना बेमानी हो जानी ने फिर साड़ा तरकी दा सबर रोख सागता है फिर साड़ा तरकी दा सबर अग्यनी रहेगा ते तरकी असल चे है इर्तकादा नाम तरकी रुकलन दा नाम नहीं है तरकी चलन दा नाम है पामे मनजल दा ताहियन करदा है जड़ा बंदार रस्तियां ची रहनदा है ते ओ समझो किस ना किसी नवी मनजल दी तलाश होंदा है ते सानू रस्तियां ची रहना चाहिए दा चाल दे रहना चाहिए दा एक बाल दा ही पेगामे ते उन मैं चांद शेर पेश करांगा अलामा एक ब शायर के लबादे में था एक मर्दे खुदागाह, कहने के लिए उसने निकाली थी नई राह। शायर के लबादे में था एक मर्दे खुदागाह, कहने के लिए उसने निकाली थी नई राह। राही था सितारों के जहानों से परे का, ठीका कशा उसके लिए एक गुजरगाह। इनसान था लेकिन उसे कुद्रत ने चुना था, बटके हुए लोगों को दिखाने के लिए राह। जो उसने कहा वो हुआ आईने मुसल्म, वो सल्तनते शेरो सुखन का था शेहनशा, जलवत में खिरद साज, खिरद खेज, खिरद मंद, जलवत में खिरद साज, खिरद खेज, खिरद मंद, खिलवत को बना लेता था वो अपनी खिरद गाह, कोहसारे गिराबार वो अफकारों बयामें, मुझ ऐसे हैं उसके लिए बस एक परे काह, और आखरी शेर देखिए, उस दौर में था खेर तलब एक हमारा, जिस दौर में हम लोग थे खुद अपने ही बद खाह, शायर के लबादे में था एक मर्दे खुदागाह, कहने के लिए उसने निकाली थी नहीं राह, बहुछ शुक्री अज्ञाराब, असरालेकूम, मेरे नाम ऐयूब खावर है, और शायर हूँ, पेडियूसर हूँ, डिरेक्टर हूँ, प्लेराइट हूँ, और क्या आर्स करूँ, बात यह है कि अल्मा इकबाल जो हैं, उनको वफात पाए हुए भी बहुत सारा अर्सा हो गया है, और हम कमाल तरीके से, हर साल बाकाइदा एकिमाम के साथ उनकी सालगरे में बनाते हैं, और उनका जिकर भी करते हैं, और उनके काम के बारे में मुफसल प्रोग्राम की प्रोग्राम्स भी होते हैं, अफिशली भी होते हैं, और अनफिशली भी होते हैं, लेकिन रूफ से खाली होते हैं, वो तो अल्मा इखबाल ने अपने अदब के जरीए, अपने शायरी के जरीए और अपने मजामीन के जरीए और अपने फिक्र और अफकार के जरीए हमरे अंदर उतारने की कोशिश की थी, वो हमें तो लगा कि हमने अपने अंदर जजब कर ली है, लेकिन एक्चुली वो हम में पाकिस्तान की वो लोग जो अलामा एकबाल काल की तालीमात के बारे में दावे भी करते हैं कि वो डॉक्ट्रेट भी किया ओए और ये भी हुआ हुआ है वो सवा थनी किताबें, अजार किताब लिकी जा चुकी लेकिन किताबें तो फिर लाइबरीरी में जाकि बंद हो जाती है खैयत करती जाती है और हमारा जो एक overall कौमी एक सानिया है कि हम तारीख जो किताबें में बंद है उसको खोल कर पढ़ती भी है जजब नहीं करते रिलाइज नहीं करते कि हम कहां ख़ए है मैं समझता हूँ कि वो दिन सही मानों में अल्लम आखबाल की साल गिरा का जिन्दा दिन होगा जिस दिन हमें इस बात के यकीन होगा कि पाकिस्तान में जितनी लोग इकबालियात के माहिरीन है वो भी और उनके जरीए तालीम हासल करने वाली जो और नوجवान है उन मेंसे कई लोग ऐसे हैं जो इखबालियात को ना सिर्फ उन्होंने पढ़ा है ना सिर्फ ये कि उन्होंने समझा है बलकि अपने किरदार का हिसा भी बनाया है मैं अपने लिए भी दौा करता हूँ और आपके लिए भी दौा करता हूँ एक ऐसे साल भी हमारे सामने जिन्दा और पाहिंदा हमारे सामने आए कि जिस दिन हम जी कह सकें कि ये वाकिए गायद आजम और अल्लाम इखबाल का पाकिस्तान है असलाम अलेकूम मेरा नाम शुमाला काशिफग है मैं तद्रीश ते शुबे तो वबस्ता है गी है ते अज मैं एफम पचानवे पंजाब रंग दे चैनल ते तानो एक पिगाम देना चानी है नो नौनवंबर नेड़े गए उस ते हवाले ना अल्लाम इकबाल दे मतलब लेकिन असी कताबां तो ते कताबां तो दूर होंदे जा रहे हैं खास तो ते साड़ी नौजवान नसल जड़ी है और अगर उना दी शायरी पढ़न ते बहुत कुछ सिखन नो मिलेगा इकबाल ने जो नौजवान नसल वास्ते सब तो वड़े ये जड़े पिगाम देता ह हो है देता है कि नौजवान नसल इच बहुत ज़्यादा जो है जोश है जजबा है हिमत है ताकत है कुवत है उनने तो शाहीन करार देता है अपनी नौजवान नसल नो क्या शाहीन है के ने ते नौजवान नसल साड़ी अगर एकबाल दे नक्षे कदम ते चले एकबाल दी शायरी भी पढ़न एनी जिदो जहद उना ने सखाई ये मुसल्माना नो एना उना ने जोश पैदा किता है और सब तो बड़ी जड़ी उना ने गाल किती है खुदी दी कि खुदी जड़ाए गया है खुदी जजबा एक खुदी दाइसास अगर इनसान दे विच आ जाजाए ते असी किसे को लो कुछ ना मंगिये साड़े अंदर अल्ला ताला ने अनी सलाहियत देती है कि असी आप बहुत कुछ कर सकने है असी ता सतारा ते कमंद भी पासकने है ते असी क्यों किसे वाल होर देखिये ते असी ता साड़ी नौजवान नसल बहुत कुछ कर सकती है अगर उना जोश ते जजबा हुए बहादूर कों में वैसे भी ते दूसरी गल साड़ी अकबाल दी शायरी साथ नो जड़ी गल होर पता चल दी हो जड़ी है उना दी शायरी नो ऐसी तफसीर कुरान केंदेने कि अकबाल दी शायरी कुरान दी तफसीर ही है उना दी एक एक शेर इच जड़ा अकसर अशार इच जड़ा सानू पिछे तारीखी जड़ी है बहुत सारे बाकियात सानू मिल देने ते अकबाल द चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं और कुवत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मुहम्मद से उजाला कर दे, इक बाल दी शायरी जड़िये, उता असमान नुच छूजान दी ए, ते साड़ी नौजवान नसल नुचाइदा है कि ऐसी उनना दी शायरी पढ़ है, ते उनने ते अमल पेरा हुए है, उनना दी खुदी ज़बे नौजवान नसल समझे, ते उनने ते अमल करन दी कोशिश करें, बहुत शुक्रिया मिरबानी. जी मैं परफैसर मसरत का आँच्वीब हो रही हैं, असी एते हकटे हो यहां ते असी आजगाल बात का रही हैं हजरत अलामा मुहबद अकबाल दे बारे विच, वो साड़ी कोमी तारीख विच, साड़ी पाकिस्तान दी तारीख विच, इननी वड़ी शक्सियत है, या इननी वड़ी हस्ती है, ते असी समझने आँगे अगर अगर अनने दे शेयरी नो, अनने मैसेज नो अच्छी तरह फालो करिये, ते साड़ी जिन्दगी विचे जड़े मसाइल ने, प्राव्म्स ने, जड़ा डिप्रेशन है, या जड़ा लोका नो समझ नहीं आँगे की करना चाहिए, ते उनननो उनना दे कलाम दा बहुर मुताला करना चाहिए, तो दे विच बड़े गरे मैसेज ने, ज जड़े दे ननन दे प्रेश दा या वफा दे ननन दे खिर करिये, बलकि पिछे भी उननन दे खिर होना चाहिए, ते साड़ी निसाब विच भी जादा तो जादा उननने बारे उच्छे माजमीन पढ़ाए जाने चाहिए ने, ताकि बच्चे नो नालिज हासिल होई, जड रअटीर्स दे लोगन वर्मास्ते वी किती है, यां। थै कि हर फील्ड थे हर एच्छ दे लोगन वर्मास्ते बहुते कुई न खोई मैसिज आ है рис should, लेकि खास्ट अर्टे उननने उनकोई छिञऑ नहाई क्यूंकि चाहिए थैं खॉ利वथ दूआ दे खास्जाते उनने औ तो असी जड़ाना नजात किस तरह हासिल कर सकते हैं, तो अपना रस्ता किस तरह बनाना चाहिए है, तो उन्हादे एक शेर है, नहीं तेरा नशे मन गुंबत सुल्तानी के गुंबत पर तो शाही है बसीरा कर पहाड़ों की चटानों पर, यानि कि उन्हाने नोजवानों एक नलतेश्पी दीती के जड़ा बलंदियां वाले पासे जानता है, और महल दे उते बैठ नहीं बैठता है, अगर बैठता है ते पहाड़ां दे खुले फजावां विच बैठता है, तो अधी नज़र जड़ी बड़ी तेज होंदी है, दूर तक देख सकता है, तो दे विच अधी बारे क्या जानता है कि वी इस भी सदीद सब्दू बड़े शायर दे। असलिर जड़ा आदमी अपनी सदीद सब्दू बड़े शायर हुनदा है, वो एक पूरे हजार साल दबड़े शायर हुनदो दी वज़े हुन्दी है, पिछली जड़ी सारी अध्वी रवायत ह उन्हों अपनी शारीद इससे बना लेंदे जड़ी आनवाली अद्वी रवायत उन्दी उदे ते सौ साल तक उदे असरात रेंदे इन्हीं असी कह सकने हैं कि आजवी असी इक्बाल दी शारीद साहे वेच चल रहे हैं कि इक्बाल दीयां कि ही जेयताने उएक आलमी स्थाथ दे शायर हों रावा एक सयस्तिती दान Newt corn औनाने पाकसितान क्षाहब भी वेखया। उन्हेंने इंसानियत दे वालने अलवी गाल किती। उन्हेंमें मश्रक दे अँखिलावात नें या उन्हें रिद्ध कनि बहुत आपम में करे विय어도 नजी एस Agris whilst पीडियो की से हुआं। वो नसर निगार भी स्राण खासता और ते उन्हाद लेक्चर ने वो अपने जमाने ने बहुत एहम लेक्चर ने और उन्हाद आला सानों इसलामियात और इसलामी तैजिएब और इसलामी तमद्दन दे बारे जानने जिए बड़ी मदद मिल दिये अक्बाल ने बच्चे वास्ते भी नजमा लिखियां इस वास्ते अक्बाल शायद वाहिद शक्सियत ने कि जड़े बच्चे दुलाया के फलस्फियां तक हर एक वास्ते उन्हाद दे शायरी कोई ने कोई चीज़ मौजूद है अर हर सता दे आदमी लों अपील करते ने उन्हा दे असराद जड़े ने जिस दरह कमें पहले कही कि उन्हाद है बच्चे खाऊ नून मि वराश्त है खाऊ ब फैजने खाऊ मजीरमजदने उन्हा के नज़रां देने किसे जगह उन्हा दी मेजरी दासर है, किसे जगह उन्हा दे फिलस्फे दासर है, किसे जगह उन्हा दी इस्लामियात दे नाल जड़ी निस्बत हो दासर है, और उन्हा ने जड़ा सानु पाकिस्तान देड़ा, उन्हा ने खाब देख्या, और जिसनु फिर बाद इच काईद आजमने हकीकत बनाया एक इनी वड़ी गाल ले कि आज ऐसी एक अज़ाद मौशरी से साल एह रहे हैं और सानू कमसकम हर तरह दिस्तबदाद और जबर तो ऐसी अज़ाद है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया मेरा नाव डाक्टर शाहदा दिलावर शाह है मैं शायरा और कालम निगार अफसाना निगार मैं सुच रही है कि ऐसी किड़ी खुशकिसमत काऊमा कि साड़े ते किड़े अज़ीम लोगां दी शफकत दा साया है ओ हस्तिया जिना ने साड़ा हाल और मुस्तक्बिर दोनों बना दी ता आज अलाम मुहमद अकबाल नोसी सलाम पेश करने है कि जिना ने जिना दी जिदो जहुद ना जिना दी महनत ना साट्रगल ना सानू आज दी अज़ादी नसीब होई और उना दी फिकर नो उना दी काम नो उना दी अमल नो अग्गे पुचान दी जरूरते एसाड़े कंद अज़ा होई है एक कुरोना दी फजा और दूसरी डेंगी पर आल्ल्ह ताला गये दौाए आज मुबारिक दिन के एस अजमाईश तो असी जल्दी निकलिए और अलाम मुहमद अकबाल नो उसी याद करिए उना दी फिकर नो फिलाए उना दी जहद नो उना दी कम नो उना रूम वास्ते सी दौा करने बहुत शुक्री है मिर्जा हामिद बेख मैं उस कॉलिज में पढ़ाता रहा और वहीं से रिटायर हुआ जो कॉलिज अलामा अकबाल ने अपने तोर पर उस वक्त प्लैन किया था जब सरस्यद अमद्खान दोरा लाहौर के बाद वापस जा चुए थे और वो यादें यहां जिन्दा थी और वो वादा यहां याद किया जा रहा था जो सरसेयद अमुत खान ने पंजाब के रहुसा से किया था कि आप अगर अलिगर के लिए कुछ दान करेंगे तो आप की तरफ से जो रकम हमें मिलेगी उसको हम स्टेजी हाल अलिगर में नामों के साथ दर्च करेंगे बहुत बाद में जब मेरा अलिगर जाना हुआ तो मैं सरसेयद अमुत खान की कि उस वादे को चेक करने के लिए वहां गया और मैंने देखा कि जो जो रकम पंजाब से उन्हें मिली थी उनके नामों के साथ वहां दर्च थी बाद अजब इस्लामियों कालिज की बुनियाद रखी गई तो उसका नक्शा भी अलामा अकबाल ने अपनी निगरानी में तयार करवाया और उसकी जो बालाई बिल्ड़िंग थी उसमें उन्होंने एक इहत्माम किया और वो इहत्माम था कि एक इंस्टिटूट रिसर्च इंस्टिटूट होगा चो ऊपर काम कर रहा होगा और उसके साथ एक लाइबरेरी होगी और उस लाइबरेरी को खुद अल्लामा अकबाल की जाती लाइबरेरी की सहुलत भी मुजसर आ जाएगी अल्लामा अकबाल की जो जाती लाइबरेरी थी वो एक जमाने तक इसलामिय कालिज में महफूज रही फिर यहां से इसलामिया कालिज सिविल लाइज चेली गई और अब खुदा का शुक्र है कि वो लाइबरेरी जो है वो एकबाल अकैडमी को तफ्रीज कर दी गई है तो उस लाइबरेरी के हवाले से मैं जब देखता हूँ कि अकबाल किस नो की शख्सियत थी और वो किस तरह चीजों को जज़ करते थे तो उन कुटब पर उनकी कच्ची पैंसिल से लगे हुए निशानात और बाज उकात कोई मिजाहिया कॉमेंट उनकी शख्सियत को समझने में बहुत मददगार साबित होता है अलामा साब की पाकिस्तान के हवाले से जो खिद्मात है या उन्होंने जो तसवरात पेश किये वो तो जाहरे हैं ही इस काबिल लेकिन अलामा अकबाल का जो जो तालुक मैं महसूस करता रहा उन्हीं के बनाई हुए कालिज में वो मेरे लिए काबल फखर रहेगा मेरे नाम रजा रियाज है और मैं अबुलसर हफीज जालंद्री की बेटी हुए और अलामा अकबाल के बारे में मेरे ख्यालाच जो हैं वो हर पाकिस्तानी की तरह मैं यही कहूंगी कि जो हमारी बनियाद है सब बच्चों को पता है सब बड़ों को कि पाकिस्तान की बुनियाद, पाकिस्तान का कॉंसेप्ट, दो कौमी नजरिया जो भी था, वो सब अलामा इकबाल ने दिया और प्री पार्टेशन जो हालात थे मुसल्मानों के, तो उन्होंने शिक्वा और जवाब शिक्वा लिखकर हमें जगाया और हमें कहा कि खुदी को कर बलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता, तेरी रजा क्या है तो मेरा ख्याल है कि उनके कलाम को हमें बहुत दोहराना चाहिए, उस से सबक लेना चाहिए और उसी पे अपनी कौम की, अपनी मिलत की बनियाद रखनी चाहिए अल्ला में अकबाल हमारे सबसे बड़े शायर हैं, सबसे बड़े मुफकिर हैं, मुफकिर पाकिस्तान हैं और उनको सिर्फ नाम लेके ही नहीं, बलके उनके कलाम से उन्होंने जो कुछ हमें पेखाम दिया, उसे हमें याद रखना चाहिए, दोहराना चाहिए और अपनी आने वाली नसलों को उससे आगाह करना चाहिए खुदा आपिस